So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं Indian Railway Catering and Tourism Corporation LTD के बारे में, जिसे हम सब लोग IRCTC के नाम से भी जानते हैं। और गाइस आपको तो पता ही होगा IRCTC कितना न्यूज़ में रहा है पिछली बार, बट जब से इसे जब से न्यूज़ से हटा है और लोगों ने इस पे ध्यान देना ही बंद कर दिया है। बट अगर मैं बताऊँ तो IRCTC में जो ब्रेकआउट हमें मिला था उसकी बदौलत अगर आप अभी भी इसमें इन्वेस्ट करते हो तो भी आप इसमें तगड़ा रिटर्न कमा सकते हो। वो कैसे कमा सकते हो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और IRCTC इकलौता ऐसा स्टॉक है जो हर दिन हर दिन एक भी दिन ऐसा नहीं जाता है जिसमें इसमें क्यों नया न्यूज़ ना आया हो। इसमें day by day new newses आती ही रहती है। आज भी अगर देखो, कल देख ले कल देख लेना था, जो इसमें न्यूज़ आई है वो आई है कि IRCTC एक बिजनेस अपॉर्चुनिटी दे रहा है सबको और हम भी उनके साथ मिलके बिजनेस कर सकते हैं। तो ऐसी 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 चीज़ें निकाल कर वो अपनी ओर अट्रैक्ट करता है और बेसिकली गवर्नमेंट का स्टॉक है तो बिल्कुल ये आगे बढ़ना ही है। और देखा जाए तो गाइस हो सकता है काफ़ी सारे वेरिएंट्स आ रहे हैं कोविड के, उस टाइम स्टॉक में भले ही गिरावट आए बट नहीं आए तो क्या, नहीं आए तो क्या हो सकता है। भले ही अभी ओमिक्रॉन की भी बातें चल रही है बट नहीं आया तो तो गाइस कुछ भी हो सकता है। मार्केट बुलिश है, काफ़ी कुछ चीज़ें पॉजिटिव है और IRCTC निचले लेवल पे मिल रहा है तो आप बिल्कुल एक लेवल पे इसमें बाई कर सकते हो। तो गाइस कहाँ पे बाय करना है वही मैं बताने वाला हूँ और क्या कुछ ब्रेकआउट्स है वही मैं बताने वाला हूँ IRCTC में, और काफ़ी कुछ बातें हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो गाइस वीडियो को एंड तक देखो यार। और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस बात कर रहे हैं IRCTC के बारे में। करंट प्राइस की अगर बात करें आठ सौ पैंतालीस रुपये नब्बे पैसे का करंट प्राइस इसका चल रहा है। चौदह रुपये पंद्रह पैसे तक का रिटर्न इसने दिया है और देखा जाए वन पॉइंट सेवेंटी परसेंट कर के हिसाब से रिटर्न भी दे रहा है। तो रिटर्न्स के मामले में स्टॉक अच्छा है, IRCTC अच्छे रिटर्न्स भी दे रहा है। अब बात करेंगे चार्ट की। तो गाइस चार्ट पे हम आ गए हैं और चार्ट में अगर देखो तो सिंपल सा यहाँ पर हमने एनालिसिस किया है, सिंपल सी ट्रेड लाइन बनाई है, उसी के बेसिस पे हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और पहले हम बात कर लेते हैं इस हिस्से को डिस्कस कर लेते हैं। तो देखा जाए तो काफ़ी दिनों से यहाँ पर ये ट्रेड कर रहा था, काफ़ी दिनों से IRCTC इसी लेवल के अंदर ट्रेड कर रहा था और हम यहाँ पर एक फॉलिंग फ्लैग पैटर्न भी बन रहा था कुछ इस तरीके से। और मैंने बोला था कि यहाँ पर अगर ब्रेकआउट हमें मिल जाता है तो एक अच्छा मोमेंट आ सकता है। तो क्या रैली हमें देखने को मिली थी यहाँ पर अगर देखो तो सात सौ इक्यासी पे स्टॉक ट्रेड कर रहा था, IRCTC यहाँ पर ट्रेड कर रहा था और यहाँ पर यहाँ तक गया था बारह सौ बयासी तक। फिर यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन मिला, फिर स्टॉक आया सीधा नीचे, फिर ये साइडवेज चलना स्टार्ट हो गया।
तो यहाँ पर मैंने कुछ पैटर्न्स बनाए थे, उन पैटर्न्स के हिसाब से अगर देखा जाए तो मैं वेट कर रहा था ब्रेकआउट का, और ब्रेकआउट हमें यहाँ पर मिला भी, और मैंने यहाँ पर भी बताया था बाय करने के लिए, और जिन जिन लोगों ने इस लेवल पे बाय किया होगा उन्होंने अच्छे प्रॉफिट यहाँ पर वो कमा सकते हैं, क्योंकि यहाँ से रिट्रेस करके बारह सौ बयासी का टारगेट आप रख सकते हो। टारगेट आपका यही रहना चाहिए, बारह सौ बयासी का फर्स्ट टारगेट तो आप रख ही सकते हो। उसके ऊपर तो आपको पता ही है IRCTC कितनी तेज़ी से बढ़ता है, कितनी तेज़ी से ग्रो करता है। यहाँ पर ही आप देख लो, यहाँ पर ब्रेकआउट के बाद क्या रैली हमें देखने को मिली, तो यहाँ पर भी ब्रेकआउट के बाद एक अच्छी रैली हमें देखने को मिल सकती है ऊपर की ओर। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग यहाँ पर लेवल से काफ़ी अच्छे तरीके से ये मूव भी कर रहा है और आप बिल्कुल इस पर ट्रस्ट कर सकते हो। सो गाइस, यहाँ पर हमने बात की चार्ट की, तो चार्ट से आगे बढ़ते हैं और देखते हैं एक महीने के टाइम फ्रेम पर क्या रिटर्न स्टॉक ने दिए हैं। तो एक महीने के टाइम फ्रेम पर चौवालीस रुपये पचास पैसे तक स्टॉक बढ़ा है five point five five percent के हिसाब से, और सिक्स मंथ के टाइम फ्रेम पर चार सौ ग्यारह रुपये तक स्टॉक बढ़ा है eighty ninety four point fifty nine percent के हिसाब से। और देख लेते हैं कि गाइस आज क्या कुछ स्टॉक में हुआ। तो आज अगर देखा जाए तो बेसिकली ये ओपन हुआ था आठ सौ इकतीस रुपये नब्बे पैसे के प्राइस पे, हाई लगाया था आठ सौ पचास रुपये का और लो लगाया था स्टॉक ने आठ सौ तीस रुपये पैंतीस पैसे का। मार्केट कैप के हिसाब से देखें तो मार्केट कैप उनसठ पॉइंट उनसत्तर हज़ार करोड़ के आसपास का है। मार्केट कैप काफ़ी तगड़ा है और मार्केट कैप के हिसाब से पता चल जाता है कि एक मिड कैप स्टॉक है। पीई रेशियो की अगर बात करूँ तो एक सौ उनसाठ पॉइंट चौरानवे का पीई रेशियो है, डिविडेंड ज़ीरो पॉइंट ट्वेल्व परसेंट का है, तो काफ़ी अच्छी बात है ये भी। और फिफ्टी टू वीक्स का हाई और लो क्या कुछ है, तो हाई की अगर बात करूँ बारह सौ उनासी रुपये छब्बीस पैसे का यहाँ पर फिफ्टी टू वीक्स का हाई देखने को मिल जाएगा और लो है दो सौ तिरासी रुपये इकतालीस पैसे का। तो यहाँ पर हाई और लो हमने दोनों ही डिस्कस कर लिए और IRCTC ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ देता है उसके साथ बिजनेस करने के लिए, तो ये भी एक काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ इसमें आती रहती है। सो अब बात करते हैं रेजिस्टेंस लेवल्स और सपोर्ट लेवल्स की। पिवट लेवल्स इंपॉर्टेंट होते हैं गाइस, तो उन्हें भी डिस्कस करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अभी हम देखेंगे रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल। तो रेजिस्टेंस लेवल में अगर देखें आठ सौ अड़तीस रुपये बारह पैसे का फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है। सेकंड रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर आप देख सकते हो आठ सौ चौवालीस रुपये अड़तालीस पैसे का और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर है आठ सौ अड़तालीस रुपये सत्तानवे पैसे का। सो गाइस, यहाँ पर रेजिस्टेंस लेवल हमने पूरे यहाँ पर डिस्कस कर लिए हैं। अब बारी आती है सपोर्ट लेवल की, किस लेवल पे सपोर्ट ले रहा है और वहाँ से किस लेवल से उठ सकता है, तो उसकी बात हम अभी करेंगे। तो फर्स्ट सपोर्ट लेवल अगर देखा जाए आठ सौ सत्ताईस रुपये सत्ताईस पैसे का है, सेकंड आठ सौ बाईस रुपये अठहत्तर पैसे का और थर्ड है eight hundred and sixteen point forty two rupees के आसपास का। तो सपोर्ट लेवल और यहाँ पर क्या कुछ रेजिस्टेंस है हमने डिस्कस कर लिए। अब बात करते हैं प्राइस परफॉर्मेंस की, तो प्राइस परफॉर्मेंस भी अच्छे खासे बढ़ रहे हैं गाइस। वन ईयर का अगर देखा जाए तो यहाँ पर हम देख लेते हैं वन ईयर का जो प्राइस परफॉर्मेंस है।
एक सौ बयानवे रुपये इकसठ का है परसेंट का है, एक सौ सॉरी गाइस एक सौ बयानवे पॉइंट इकसठ परसेंट का है, ईयर ऑन हाफ का एक one point sixty seven percent का है, थ्री मंथ्स का है eleven point forty six percent, one month का थ्री पॉइंट फोर्टीन परसेंट और वन वीक का है ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी नाइन परसेंट। तो यहाँ पर अच्छा खासा इंप्रूवमेंट है। और अब बात कर लेते हैं हम ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज़ की। ट्रेड वैल्यूज़ की अगर बात करें फोर्टी लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और सिक्सटीन लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। और वही गाइस अगर बात करें यस्टरडे की तो थर्टी लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और टेन लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी और वन वीक के एवरेज में फोर्टी सेवन लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और फिफ्टीन लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। और वन मंथ के एवरेज में फोर्टी सिक्स लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और फोर्टीन लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। सो गाइस अब बात करेंगे यहाँ पर कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़े। तो कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़ों में अगर देखा जाए तो 89% के जो लोग हैं वो बिल्कुल यहाँ पर बाय कॉल दे रहे हैं, सिक्स परसेंट जो लोग हैं वो सेल कॉल दे रहे हैं और फाइव परसेंट जो लोग हैं वो कह रहे हैं यहाँ पर होल्ड के लिए। तो होल्ड के लिए भी कहा जा रहा है, बाय के लिए भी कहा जा रहा है और कहा जा रहा है सेल के लिए। सो गाइस रेवेन्यूज़ देख ले तो रेवेन्यूज़ भी अच्छे खासे बड़े हैं। रेवेन्यू अगर देखा जाए 2017 का 1523 करोड़, 2018 का चौदह सौ छाछठ करोड़, 2019 का 1870 करोड़, 2020 का है बाईस सौ पचहत्तर करोड़ और 2021 में एक डाउन आ गया है सात सौ तिरासी करोड़। सो गाइस वही अगर देखें नेट प्रॉफिट तो नेट प्रॉफिट भी अच्छा खासा इंक्रीमेंट है। 2017 में 214 करोड़, 2018 में 219 करोड़, 2020 में 308 करोड़, 2020 में 528 करोड़, 2021 में है 190 करोड़। और गाइस वही अगर बात कर लेते हैं हम अभी शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न के मामले में भी स्टॉक अच्छा है और 67.4% की जो होल्डिंग है प्रमोटर्स की है, 7.81% की होल्डिंग है एफ I S की, डी I S की 8.48% और देखा जाए तो पब्लिक होल्डिंग है 16.32%। तो स्टॉक में दम है और बिल्कुल ये बढ़ेगा ही बढ़ेगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.